Hi friends, welcome to cook with Chetna. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल मज़ेदार सी जो सबको बहुत ज़्यादा पसंद होती है गर्मियों की सबसे स्पेशल रेसिपी आइसक्रीम की लेके आई हूँ, जो सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। और फ्रेंड्स, बहुत ही कम बजट में ये हमारी आइसक्रीम बन के तैयार होगी घर पे काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे ये kaccha mango bite टॉफ़ी ली है जो एक रुपये की दो आती है और इनसे बहुत ज़्यादा टेस्टी आइसक्रीम बन के तैयार होगी। मैंने यहाँ पे सिर्फ दस रुपये की टॉफ़ी ली है जो बीस आ गई है आराम से। और बीस टॉफ़ी के अंदर हम पूरी फैमिली के लिए और दस रुपये में, मतलब दस रुपये में हम पूरी फैमिली के लिए आइसक्रीम बना सकते हैं बहुत ही आसान से तरीके से। मुझे नहीं लगता इससे आसान तरीका कहीं और भी देखा होगा आपने। तो मैंने यहाँ पे सभी टॉफ़ी अलग बर्तन में निकाल ली। अब हमें कोई भी पन्नी पॉलीथीन लेनी है, उसके ऊपर सभी टॉफ़ियाँ रख देनी है और जिससे हम अदरक वगैरह कूटते हैं या फिर बेलन से, जैसे भी आपको सही लगे उससे हमें इनको क्रश कर लेना है इस तरीके से, बस हल्की हल्की सी, क्योंकि इसकी हम चाशनी में सिरप बनाना है तो ये आराम से मेल्ट हो जाएगी। तो बस मैंने थोड़ा सा इनको क्रश कर लिया है। इधर मैंने एक बड़े बर्तन के अंदर, जैसे इसके अंदर हम चाय वगैरह बनाते हैं फिर कोई भी भगोना हो, उसके अंदर पानी डाल लेना है। और पानी में मैंने चीनी डाल दी है। तो फ्रेंड्स, चीनी हमें बहुत ही हिसाब से डालनी है क्योंकि टॉफ़ी होती है ना, उसमें भी खट्टा मीठा टेस्ट होता है, तो उसके हिसाब से हमें चीनी डाल ली है। तो मैंने यहाँ पे आधा लीटर पानी लिया है और चीनी की देखो तो मैं यहाँ पे पचास ग्राम के करीब ही चीनी डाली है। तो बस अब हमें क्या करना है, चीनी अच्छे से मेल्ट होने के बाद में हम इसमें टॉफ़ी वाला मिक्सचर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे जैसे पिघलेगी टॉफ़ी आपको लगेगा ऐसे लिक्विड सी होती जाएगी, लेकिन थोड़ी देर बाद में क्या होगा, ये बहुत ही अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगी और बहुत ही शानदार सा इसमें कलर आ जाएगा। आपको लगता है, वैसे तो कलर आ जाता है, लेकिन अगर आपको लगता है कलर थोड़ा और ज़्यादा डार्क चाहिए तो थोड़ा ग्रीन कलर डाल सकते हो। और नींबू डालना है। नींबू क्या करेगा, जो टॉफ़ी का और जो चीनी का जो टेस्ट है ना, उसको बैलेंस करेगा नींबू। तो नींबू मैंने डाल दिया है आधा नींबू के करीब और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और इधर हम कुछ भी ले लेना है जिसके अंदर हमें आइसक्रीम बनानी है। कांच का गिलास हो या फिर जिसके अंदर डिस्पोजल, जिसके अंदर चाय वगैरह पीते हैं उसमें भी बना सकते हो, या फिर ये मोल्ड बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे, आप इसके अंदर बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ये मोल्ड ले लिया है आइसक्रीम वाला और इसके अंदर रख देंगे सब पूरी जो हमारा सिरप बन के तैयार हुआ है वो इसके अंदर डाल देंगे। और अब कुछ नहीं, बहुत ही आसान तरीका है फ्रेंड्स ये आइसक्रीम बनाने का। अब हमें फॉइल पेपर ले लेना है जिसके अंदर हम रोटी वगैरह पैक करते हैं, चपाती वगैरह। तो बस फॉइल पेपर को लगा देना है पूरे मोल्ड के ऊपर और थोड़े थोड़े से कट लगाने हैं और इसके अंदर हमें डालनी है स्टिक। और बस पाँच छः घंटे में हमारी आइसक्रीम है वो बन के तैयार होगी। तो मैं यहाँ पे क्या कर लेती हूँ, कुछ इस तरीके से अंगुली की सहायता से कर लेती हूँ ताकि हमें होल का पता चल जाए कि हमें बीचों बीच स्टिक डालनी है इसीलिए। तो ये देखिए मैं थोड़ा थोड़ा सा चाकू से इसमें होल कर दूँगी, ज़्यादा नहीं करना वरना जो स्टिक है वो टेढ़ी हो जाएगी और आइसक्रीम अच्छे तरीके से खाने में नहीं आएगी। जैसे बच्चे वगैरह खाते हैं तो उनके लिए बिल्कुल सीधी अगर स्टिक डली हो तो वो आराम से खा पाते हैं, गिरती नहीं है आइसक्रीम। तो बस मैंने यहाँ पे स्टिक डाल दी है सभी मोल्ड के अंदर इस तरीके से। और फ्रेंड्स इस आइसक्रीम को बनाना बहुत आसान है। तो अगर आपके भी घर में छोटे बच्चे हैं या फिर आपके बड़ों का भी मन कर रहा है आइसक्रीम खाने का, तो बहुत ही कम बजट में हम घर पे आइसक्रीम बनाते हैं और बहुत ही आसान से तरीके से। तो मैंने यहाँ पे आइसक्रीम बनाई तो बच्चे भी खूब हेल्प करवा रहे हैं क्योंकि उनको बहुत अच्छी लग रही है। तो लगभग मैंने पाँच छः घंटे बाद में फ्रिज में निकाल के बाहर निकाल लिया इसको। और ये देखिए, देखते हैं हमारी आइसक्रीम कैसी बनी है। तो ये देखिए गाइस, हमें फॉयल पेपर को आराम से निकाल देना है। बच्चे ही यहाँ पे लगे हुए हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। तो बस ये देखिए हमारी बहुत ही शानदार, मज़ेदार सी, खट्टी मीठी और बहुत ही जूसी सी आइसक्रीम बनके तैयार हुई है। बिना मावा, बिना दूध, कोई भी कुछ भी खर्चा, सिर्फ पानी, टॉफ़ी और चीनी का खर्चा होता है इसमें और कुछ भी नहीं होता। तो ये देखिए गाइस, ये टॉफ़ियाँ, ये जो आइसक्रीम है दिखने में ही इतनी शानदार लग रही है और खाने में गाइस यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनी है। तो बस आप ही इन गर्मियों में इस आइसक्रीम की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ही कम बजट में हम घर पे बच्चों को खुश कर सकते हैं। Okay friends, I hope video अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।